हेलो दोस्तों, मैं हूं Sandeep Singh. Welcome back to Reinforce lifeline for civil engineers. और आज के सेशन में हम बात कर रहे होंगे कि जो भी आपके रोड, हाईवे, एक्सप्रेस वे बनते हैं, वो जब हम Flexible Pavement से बनाते हैं, यानी बिटुमिन का बनाते हैं, डामर का बनाते हैं, तो उसमें हम लोग prime coat, tack coat और seal coat का यूज करते हैं। तो जनाब आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं कि prime coat, tack coat और seal coat क्या होता है, इसमें क्या डिफरेंस होता है और इसको कहाँ पे यूज किया जाता है और हम इसको क्यों यूज करते हैं, और as per MoRTH ministry of road transport and highway इसका क्या मेजरमेंट होता है, इसके लिए हम कौन सी क्लॉज यूज करते हैं और इसमें हम कौन-कौन सा मटेरियल यूज करते हैं, ये सारी चीजें आपको सीखने को मिल रही होंगी। तो आप बने रहिए हमारे साथ और हम करते हैं अपने सेशन को स्टार्ट। तो सबसे पहले हम बात करेंगे prime coat की। Prime coat क्या होता है? Prime coat आपका एक लो विस्कोसिटी का लिक्विड बिटुमिनस मटेरियल होता है जिसको हम लोग डब्ल्यूएम की सरफेस के ऊपर यूज करते हैं। अब होता क्या है कि जो आपका Flexible Pavement है वो लेयर्स में बनता है। सबसे पहले आपका सबग्रेड का लेयर आता है, फिर आपकी जीएसबी की लेयर आती है, उसके बाद डब्ल्यूएम का लेयर आता है, उसके बाद डीबीएम का लेयर आता है और उसके ऊपर बीसी का लेयर आता है। तो जब हम डीबीएम का लेयर डालते हैं तो डीबीएम का लेयर डालने के 24 घंटे पहले डब्ल्यूएम की सरफेस के ऊपर हमें prime coat का स्प्रे करना होता है। आपने देखा होगा कभी रोड बनते हुए एक ब्लैक कलर का लिक्विड स्प्रे किया जाता है, उसको हम prime coat बोलते हैं। अब prime coat का क्यों यूज किया जाता है? जिस तरह से हमारी स्किन होती है, स्किन से हमारा पसीना बाहर आता है, स्किन में छोटे छोटे पोर्स होते हैं, उसके थ्रू हमारा पसीना बाहर आता है। उसी सेम प्रोसेस से जो आपका डब्ल्यूएम का सरफेस होता है, जब आप उसको देखेंगे तो उसमें छोटे छोटे पोर्स होते हैं, छोटे छोटे छेद होते हैं, तो कैपिलरी रिएक्शन के थ्रू उसके ऊपर पानी आता है। यदि पानी ऊपर आया तो जो हमारी बिटुमिन की लेयर्स हैं वो आपकी खराब हो जाएंगी। तो जो डब्ल्यूएम की सरफेस है उसके ऊपर डीबीएम डालने के 24 घंटे पहले हम prime coat का स्प्रे करते हैं, जिसमें जो भी छोटे छोटे वॉइड्स होते हैं वो सारे वॉइड्स आपके फिल हो जाते हैं। तो आप ये मानिए कि एक तरह से डब्ल्यूएम के सरफेस की वाटर प्रूफिंग हो रही है ताकि कैपिलरी रिएक्शन के थ्रू ऊपर पानी ना आए। यदि हम इसमें मटेरियल की बात करें कि कौन सा मटेरियल यूज करना है, तो मटेरियल के नाम पे हम इसमें बिटुमिन इमल्सन यूज कर सकते हैं, कटबैक बिटुमिन यूज कर सकते हैं। अब कितना मटेरियल यूज करना है, तो जो आपका बिटुमिन इमल्सन होता है, जो आपका कटबैक बिटुमिन होता है, उसका रेट ऑफ स्प्रे होता है 0.7 से लेकर 1.2 केजी पर मीटर स्क्वायर। यदि आप 700 ग्राम, 800 ग्राम, 1000 ग्राम अगर आप बिटुमिन यूज करेंगे तो उससे आप आराम से 1 मीटर स्क्वायर का एरिया कवर कर सकते हैं एज पर डिजाइन। आगे हम बात करें कि जो आपका prime coat होता है उसमें हम लोग मॉर्थ का सेक्शन 502 यूज करते हैं और इसकी जो मेजरमेंट होती है एज पर मॉर्थ हम मीटर स्क्वायर में कर रहे होते हैं। तो अभी तक आपको समझ में आ गया होगा कि prime coat को हम लोग चिपकाने के लिए यूज नहीं कर रहे हैं। Prime coat का यूज है कि डब्ल्यूएम के सरफेस में जो वॉइड्स है उसको फिल किया जाए, वाटर प्रूफिंग के लिए यूज कर रहे हैं। और यूज करते समय आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी हम prime coat स्प्रे करें तो पानी की तरह ढोलना नहीं चाहिए कि ऐसा बिटुमिन डाला वो फैल गया, वो आपका नीचे पेनिट्रेट करना चाहिए, एटलीस्ट 10 एम एम वो आपका अब्जॉर्ब होना चाहिए, तभी उसका सही यूटिलाइज हो पाएगा। बाकी और आप इसको डिटेल में सीखना चाहते हैं कि लाइव प्रोजेक्ट ड्राइंग के थ्रू हम लोग prime coat, tack coat और seal coat की क्वांटिटी कैसे निकालते हैं, उसके मटेरियल का एस्टिमेशन कैसे करते हैं, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन बता सकते हैं। तो आने वाले समय में हम उस पर भी बात कर रहे होंगे। आगे चलते हैं, नेक्स्ट हम बात करेंगे tack coat के बारे में। Tack coat क्या होता है? Tack coat भी आपका एक लो विस्कोसिटी का लिक्विड बिटुमिनस मटेरियल होता है जिसको हम लोग प्राइम डब्ल्यूएम की सरफेस के ऊपर, एग्जिस्टिंग बिटुमिनस सरफेस के ऊपर या फिर किसी कंक्रीट की सरफेस के ऊपर यूज कर रहे होते हैं। इसका मेन और मेन मकसद होता है बाइंडिंग करना, that ensure the binding between the two layers. तो tack coat का काम बाइंडिंग का है, वो दो लेयर को बाइंड करके रखता है, चिपका के रखता है। बाइंडिंग का काम prime coat का नहीं है, tack coat का है। एक प्रोजेक्ट में आप देखेंगे तो मोटा मोटी हम तीन बार tack coat का यूज कर लेते हैं। पहली बार tack coat का यूज होता है डब्ल्यूएम की सरफेस और जो आपकी डीबीएम की सरफेस होती है उसको बाइंड करने के लिए, उसको चिपकाने के लिए। और दूसरी बार जो tack coat का यूज होता है वो होता है आपका डीबीएम की सरफेस और जो आपका बिटुमिनस कॉन्क्रीट यानी बीसी की सरफेस होती है उसको चिपकाने के लिए। और तीसरी बार हम tack coat का यूज कर रहे होते हैं रिपेयरिंग वर्क में, पैचिंग वर्क में। आप देखेंगे जब आपका रोड बनके तैयार होता है और कुछ ही दिनों में आपका खराब हो जाता है। इंडिया में तो समझ ही नहीं आता कि रोड में गड्ढा है कि गड्ढे में रोड है। तो जितना भी आपका रिपेयरिंग का काम होता है, मेंटेनेंस का काम होता है, जितना भी आपके गड्ढे होते हैं जिसको आप पोर्ट होल्स बोलते हैं, पैचिंग वर्क होता है, तो उन सब में हम लोग tack coat का यूज करते हैं। तो tack coat आपका एक बाइंडिंग मटेरियल है जो कि चिपकाने का काम कर रहा है। यदि हम इसमें मटेरियल की बात करें कि मटेरियल के नाम पे हम इसमें क्या यूज कर सकते हैं, तो मटेरियल के नाम पे आप इसमें बिटुमिन इमल्सन यूज कर सकते हैं, आप इसमें कटबैक बिटुमिन यूज कर सकते हैं और आप इसमें बीजी टेन यानी विस्कोसिटी ग्रेड टेन का बिटुमिन यूज कर सकते हैं। अब कितना यूज करना है तो इसका जो रेट ऑफ स्प्रे होता है आपका वो 0.2 से लेकर 0.35 केजी पर मीटर स्क्वायर होता है। डिपेंड कर रहा होता है कि जो आपका tack coat है उसको हम लोग यदि डब्ल्यू एम प्राइम सरफेस के ऊपर यूज करते हैं तो 0.25 केजी पर मीटर स्क्वायर कर लेते हैं। यदि हम tack coat को किसी बिटुमिनस सरफेस के ऊपर यूज करते हैं तो 0.2 केजी पर मीटर स्क्वायर यूज कर लेते हैं। यदि हम tack coat को किसी कंक्रीट की सरफेस के ऊपर यूज कर रहे होते हैं तो वो आपका 0.3 केजी पर मीटर स्क्वायर यूज कर लेते हैं। तो इस तरह से डिपेंड करता है कि हम लोग tack coat किस सरफेस के ऊपर डाल रहे हैं। तो as per MoRTH ministry of road and transport highway देखेंगे तो जो tack coat का जो रेट ऑफ स्प्रे है वो आपका 0.2 से लेके 0.35 केजी पर मीटर स्क्वायर जा रहा होता है। वो डिपेंड करता है कि हम किसके ऊपर स्प्रे कर रहे हैं। और as per MoRTH ministry of road and transport highway देखें तो इसका जो मेजरमेंट है tack coat का वो हम मीटर स्क्वायर में कर रहे होते हैं और इसके लिए मॉर्थ का सेक्शन 503 हम यूज करते हैं। आगे चलते हैं, हमने prime coat की बात कर ली, tack coat की बात कर ली, अब हम बात करते हैं seal coat की कि seal coat का क्या काम होता है। इसके नाम से पता चल रहा है seal coat मतलब जो सीलिंग का काम करे, यानी चीजों को सील कर दे। तो जब पूरा रोड बन के तैयार हो जाता है, हमारी फाइनल लेयर डल जाती है, तो जो आपकी टॉप लेयर होती है जिसके ऊपर आपका व्हीकल मूवमेंट होता है, तो आप उसमें देखेंगे स्मॉल स्मॉल वॉइड्स होते हैं, तो उसके थ्रू आपका डस्ट इंग्रेंस कर सकता है, रेन वाटर पेनिट्रेट कर सकता है, तो हमारा बिटुमिन की लेयर खराब हो सकती है। तो यदि हम उसके ऊपर seal coat डाल देंगे तो उसमें डस्ट और वाटर आपका इंग्रेंस नहीं करेगा और इसके साथ साथ आपको स्मूथ सरफेस मिलती है और आपकी राइडिंग क्वालिटी इंक्रीज हो रही होती है। और seal coat टॉप सरफेस को स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है और इसके साथ साथ उसका लाइफ स्पान भी इंक्रीज हो जाता है। और seal coat के लिए मॉर्थ का सेक्शन 511 यूज किया जाता है और एज पर मॉर्थ दो तरह का seal coat होता है, seal coat ए टाइप और seal coat बी टाइप। जो आपका seal coat ए टाइप होता है उसमें हम लोग ऐसे बिटुमिनस बाइंडर, हम लोग बिटुमिन इमल्सन यूज करते हैं और इसका जो रेट ऑफ स्प्रे होता है वो आपका 9.8 केजी पर 10 मीटर स्क्वायर होता है और इसमें बिटुमिनस बाइंडर के साथ साथ स्टोन चिप्स भी यूज करते हैं, जिसकी 6.7 mm से 100% पासिंग होनी चाहिए और 2.3 mm पे आपका रिटर्न करना चाहिए। तो दूसरा होता है seal coat बी टाइप, जिसमें हम लोग बिटुमिनस बाइंडर के साथ साथ फाइन एग्रीगेट को प्री मिक्स किया जाता है। इसमें ऐसे बिटुमिनस बाइंडर हम लोग बिटुमिन इमल्सन का यूज़ करते हैं और जिसका जो क्वांटिटी है वो आपका 6.8 केजी पर 10 मीटर स्क्वायर यूज़ किया जाता है। और इसमें ऐसे फाइन एग्रीगेट आप देखेंगे जो एग्रीगेट यूज़ किया जाता है तो उसका जो साइज होता है वो आपका 2.36 mm से 100% पास होना चाहिए और 180 माइक्रोन पे आपका रिटर्न करना चाहिए। तो ये होता है आपका seal coat, जिसको हम लोग टॉप सरफेस के ऊपर यूज करते हैं और एज पर मॉर्थ इसको भी हम लोग मीटर स्क्वायर में मेजर कर रहे होते हैं। आई होप आपको समझ में आया हो कि prime coat, tack coat और seal coat में क्या डिफरेंस होता है। और दोस्तों आपने अभी तक हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो गूगल प्ले स्टोर से जाके आप REINFORCE डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें आपको 40 से ज़्यादा कोर्सेज एक अफोर्डेबल प्राइस में मिल जाएंगे। और यदि आप हमसे लाइव इंटरेक्शन करना चाहते हैं, हमारी ऑफलाइन क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं, तो नीचे दिए नंबर पे आप अपना काउंसलिंग कर सकते हैं। अदरवाइज नीचे जाके आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं इंक्वायरी के लिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Till then keep learning, keep exploring. Thank you so much.